Competitive exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक और नोटिफिकेशन लेकर आ गया हूं जो कि आपके एच एस के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग रहने वाली है। जैसा कि आप सभी को पता है कि 30 जून को एच एस का एग्जामिनेशन होने जा रहा है, तो इस बार जो है HPPSC द्वारा इसमें कुछ बदलाव किए गए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस एग्ज़ाम में अब आप देख सकते हैं कि examination conducted by the Himachal Pradesh Public Service Commission fall under the purview of Himachal Pradesh Prevention of Malpractice Act 1984। तो इस पर जो है अब माल प्रैक्टिस एक्ट यानी कि यदि कोई नकल करते हुए पाया जाता है तो उसे जो है पाँच साल के लिए निलंबित किया जा सकता है और उस पर जो है जुर्माने का प्रावधान भी अब लागू हो चुका है। तो ये इसमें जो है नया चेंजेस किया गया है कि अब इस पे जो भी नकल करता हुआ पाया जाता है तो उसे पाँच साल के लिए बाहर किया जाएगा, उसकी दावेदारी ख़त्म की जाएगी और उसके बाद उस पर जुर्माना भी लगाया जा जा सकता है और छः महीने से एक साल तक का कारावार कारावास भी उसको हो सकता है। तो आप देख सकते हैं कि दो फेजेज़ में ये एग्ज़ाम होगा, जिसमें तीस तारीख को जो फर्स्ट पेपर जनरल स्टडी का मॉर्निंग सेशन में दस से बारह के बीच में रहेगा और सेकंड पेपर जो है एप्टीट्यूड का इवनिंग सेशन में रहेगा दो से चार बजे के बीच में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने कहा है कि जो कैंडिडेट फर्स्ट पेपर में बैठ रहा है उसे दोनों पेपर में बैठना उसे ज़रूरी है। यदि वो एक में ही बैठता है और दूसरे में नहीं बैठता है तो उसे डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो एग्जामिनेशन सेंटर जो है किसी भी कैंडिडेट का चेंज नहीं किया जाएगा। एक बार जो अलॉट हो चुका है तो आपको वहीं पर एग्ज़ाम देना होगा। तो आपको एग्ज़ाम सेंटर में एक घंटा यहाँ पर पहले पहुँचना होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने जो जो मेंशन किया है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है मैं आपको वो बता रहा हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप अपने जो कॉल लेटर है वो डाउनलोड कर सकते हैं, ये बताया गया है। और कैंडिडेट को यहाँ पर इन्होंने एक इंस्ट्रक्शन दी है कि जो भी कैंडिडेट एग्जामिनेशन के लिए आ रहे हैं तो उन्हें अपने साथ एक आईडी प्रूफ साथ लाना होगा, जिसमें कि आधार कार्ड की copy, voter ID card, driving licence जो है एक्सेट्रा यहाँ पर होने चाहिए। और आप देख सकते हैं। तो उसके बाद इन्होंने इंस्ट्रक्शन दी है कि आप अपनी वाटर बॉटल साथ ले जा सकते हैं, लेकिन जो वाटर बॉटल होगी वो ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, स्टील की बोतल यहाँ पर नहीं चलेगी। और नेगेटिव मार्किंग यहाँ आपके एग्ज़ाम में होगी जो कि पॉइंट जो है थ्री थ्री की यानी कि वन थर्ड जो है या नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन रहने वाली है। जो इसमें इंपॉर्टेंट थी वो मैंने आपको बता दिया है कि इस बार जो है माल प्रैक्टिस एक्ट जो है लागू कर दिया गया है। जो भी कैंडिडेट नकल करता हुआ पाया जाता है तो उसके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाएगी और उसे पाँच साल की सज़ा और जो है जुर्माना लगाया जा सकता है और उसे एक साल तक की सज़ा भी इसमें हो सकती है। तो ये नोटिफिकेशन आपके लिए है, जल्दी से अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। अब आपका एग्ज़ाम कुछ ही दिन में होने जा रहा है। तो आज की वीडियो में इतना ही। आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल Competitive Exam से जुड़े रह सकते हो। धन्यवाद।